So, hey hello guys, आप सुपलू का सुवागत है एक brand new और बहुत ही interesting सा वीडियो पर I know आपको title देखे थोरा सा shocking या हरानी लगा होगा दोस्तो, but it's true इस वीडियो को बिना देखे आप इस phone को यानि कि OnePlus 8 को बिलकुल भी मत खरीदना दोस्तो क्योंकि इस वीडियो के बाद मैं guaranteed के साथ बोल सकते हूँ या तो आपको ये phone बहुत ही ज्यादा पहले से ज्यादा पसंद आने वाला है या तो फिर आपके लिए ये phone deal breaking होने वाला है So, इसलिए बोल रहा हूँ इस वीडियो को बिलकुल भी मिस मत करना दोस्तो इस phone को मैंने खुद के पैसे से खरीद है OnePlus वालोने मैं को review के हिसाब से नहीं वेजाए दोस्तो तो मैं इसको as a daily driver के लिए use कर रहा हूँ और आगे भी use करूँगा मेरे primary phone के हिसाब से तो मैं को क्या-क्या परिशानी, क्या-क्या दिक्कत का सामना हो इस phone को लेकर और as a flagship device या as a flagship killer कैसा लगा ये make a phone वो सब कुछ आपके साथ शेर करने वाला इस वीडियो के साथ तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है तो आप इस अगर phone को खरीदना चाहते हो तो मैं आपको definitely recommend करूँगा कि इस video के at least एक बार देख लेना तो वही चलिए देखते हैं आप कौन से category में आता हो आपको ये phone पसंद आता है या आपके लिए deal breaking होता है तो चलिए वीडियो को start करते है करते हैं और आपको तो पथे हो हां माला हो आपको यह वाला इंट्रो काफी ज्यादा पसंद आया होगा अन्बोक्सिंग वाला पार्ट अगर पसंद आया तो वीडियो के नीचे कमेंट कर देना इसके लिए वीडियो के लाइक तो जरूर करना अभी चलिए आगे वड़ते में मुद्दे की और इस फोन की और तो आपको जैसे कि मैंने बोला था कि यह फोन या तो बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है या तो आपके लिए यह डिल ब्रेकिंग होने वाला है तो अगर पा आपके लिए एक फिन ऐसा बी और इसमें ऐसा भी कॉन है जो कि इस फोन को आपके लिए डिल ब्रेकिंग बना करते हैं तो आपको बता होगा कि ये OnePlus 8 है जो कि successor है इसके predecessor का जो कि है OnePlus 70 बट आप अगर camera department के और जाओगे दोनों फोन में तो आपको ये वाला phone predecessor लगएगा ना कि successor ऐसा इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि दोनों फोनों में आपको OnePlus 70 और OnePlus 8 में सेम सेंसर यूज किया गया है बट इसका जो में सेंसर है 48 मेगा पिक्सल वाला उसका जो aperture है वो है 1.8 और इसका जो predecessor है उसमें आपको सेम सेंसर लगाया गया है with 1.6 aperture के साथ तो यहाँ पर मैं आपको OnePlus के साथ बोला चाहूँगा कि यहाँ पर आप क्या बना रहे हो डाउन ग्रेड कर रहे हो क्या अप्ग्रेड कर रहे हो पता नहीं चल रहे हो उसके साथ ही जब भी आप इस phone को खरीदोगे आपको बहुत अच्छा लगेगा unless आप इसके camera में जाके इसका macro camera जो है उसको on ना करो तो मैं आपको बोलना चाहूँगा इसका macro camera को आप on ना ही करना वरना आपके दिन में इतना ज्यादा चोट लगेगा ना उस चोट को आप साही नहीं पाओगे मतलब इसका camera है न 2 megapixel वाला ये क्या खा के implement किया OnePlus वालों ने में को कुछ समझ में नहीं आ रहा दोस्तों इतना गंदा photo आता है क्या जी दिखाऊँ दोस्तों आपको दिखाने में शर्म आ जाता है आप अगर इसका जो main camera है 40 megapixel का उसके साथ आप अगर 2x zoom के साथ photo को क्लिक करते हो macro में तो वो photo better आता है compare to ये 2 megapixel वाला इतना गंदा photo आता है और इस phone को मैं लगबग 20 days के उपर से use कर रहा हूँ मेरे personal experience के साथ बता रहा हूँ दोस्तों इसका जो camera है ये okay इश है ना कि perfect है flagship level का बिल्कुल भी नहीं है हाँ आप इसको use कर सकते हो इसके camera को जब तक आपके लिए camera first priority ना हो जैसा कि मेरे लिए मेरे लिए phone ज़्यादा matter करता है phone का experience, phone का user interface, phone lag back तो नहीं होता daily life में कैसा perform करता है वो मेरे लिए ज़्यादा priority करता है first priority रहता है वो मेरा camera मेरे second मेरा रहता हाँ आप बोल सकते हो कि इसका जो camera है इसको आप use कर सकते हो most of the time आप use कर सकते हो इसको जो selfie camera है 16 megapixel वाला वो बहुत ही अच्छा photo क्लिक करता है आप इसको use कर सकते हो तो हर जगा पर बहुत ही sharp photo क्लिक करता है हाँ इसको जो processor है 865 Snapdragon वो काफी अच्छे photo को process करता है compare to 70 लेकिन वो daylight में करता है low light में नहीं करता है लेकिन इसको जो photo हो वो काफी time washed out आ जाता है बट वीडियो में ऐसा नहीं होता है दोस्तोर उसी साथ ही इस phone में आपको super slow-mo देखने को नहीं मिलता अभी तक कि आप अगर एक camera enthusiast person हो तो यह phone आपके लिए थोरा सा disappoint हो सकता है considering इसके price point इसका जो color है यह green color में आता है जो कि 45,000 का make-up परा है यह phone 8GB 128GB आप चाहे तो इसका 6 128GB वाला वी variant जो है उसको purchase कर सकते जो कि 42,000 में मिल जाएगा link आपको वीडियो के नीचे description पर मिल जाएगा जो कि में को लगा है तो चलिए इसका fast pro से start करते है जो कि है इसका display हाँ जी दोस्तों इसका जो display है न मैं क्या ही बताओ में को इस प्यार हो गया है day to day life में जो इस phone को use करोगे 90Hz पर 90fps पर games बगरा को खेलोगे जो games supported है जैसे कि asphalt 9 बगरा या Facebook को Instagram को scroll करोगे animation बगरा करोगे तो आपको बतला प्यार हो जाएक इस phone के साथ और इसका जो display है न ये curve में आता है जैसे कि देख सकते हो और ये जो curve है न मैं बोल सकते हो सबसे best curve display क्योंकि ना तो जादा है ना तो कम है बहुत ही अच्छे से इसका display implement किया गया है side से अगर कोई देखेगा तो बहुत ही flagship level क लगे इसका display लेकिन वही पर इसमें आपको ज्यादा कर ना होने के वज़ा से accidental touch zero या पर देखने को मिलता है मैंने 20 डे से उपर यूज किया है कि में को एक बर भी accidental touch या पर देखने को नहीं मिला आए दोस्तों तो हाँ इसका display मैं best बोलना चाहूंगा इसके price point में 42,000 में इससे अच्छा आपको display देखने को नहीं मिलेगा 90Hz, Corning, Gorilla Glass 5 पीछे सामने दोनों में देखने को मिलता है and HDR10 का support है तो आप इसमें Netflix बगरा बहुत चिल तरीके से HDR में देख सकते है वाइड 1, L1 वगरा सारे कीजे जो है वो supported है जितने भी sensor है सारे आपको इस phone में देखने version है इसका जो fingerprint sensor यह project करता है white light ना कि green या blue light जो कि बहुत ही fastly and बहुत ही accurately आपके fingerprint को scan करता है बहुत ही fastly आपके phone को unlock कर देता है और उसे के साथ इसका जो face unlock है वो भी बहुत ही देता fast आपको बता ही होगा OnePlus पहले से ही face को बहुत ही fastly unlock कर देता है और यह तो OnePlus 8 है तो आप definitely इन दोनों feature को check out करना मत भूला पूरा पैसे आपको वसुल हो जाएगा जब भी आप इस phone को हाथ में लोगा मैं मजाक नहीं कर रहा दोस्तों आप जब हाथ में लोगा तब आपको बता चलेगा मतलब इतना अच्छा design है ना मतलब कई से भी यह phone आपको flagship level का दिखाने में कोई भी कमी नहीं चोड़ेगा यह phone अब जब भी आपके phone को अपने कान पर डालो गई या कहीं से भी pocket से निकालो गए public place में तो कोई ना कोई इसके display को और इसके design को देखकर बोलेगा हाँ बंदेने अच्छा phone करीदा है और उसे के साथ ही इसका जो variant है यह green variant और यह आता है frosted back के साथ मतलब आपको जो glass back है वो matte finish के साथ आता है जिससे कि आपको जो fingerprint है वो बिल्कुल zero देखने को मिलता है zero तो नहीं बोलूंगा बट हा 90% कम देखने को मिलता है compared to interstellar glow या black में जो मिलता है उसमें आपको fingerprint देखने को मिलता है मेरे पास already samsung galaxy note 10 plus है जो कि aura glow के साथ आता है तो same तरह का feature आपको इस सकते हो silent पर डाल सकते हो या general पर रख सकते हो ring वाले mode पर तो मैं बोलना चाहूंगा दूसरे जो brand है phone company वाले है वो भी अपने phone में यह switch implement कर दे जो कि बहुत ही जादा handy हो जाता है बहुत सारे scenarios पर और third जो है वो है इसके speaker इसमें आपको dual speaker देखने को मिलता है तो आप अग कि अगर बात करें तो वो मेरा सबसे favorite है जो कि है इसके haptic हाँ जो इसमें जो vibration motor यूज किया गया है न वो क्या ही बताओ जब आप इस phone को हाक में लोगे और एक बद टाइप करोगे न वर्टस बगरा पर message बगरा करोगे तो आपका दिल चाहाएगा कि आप और ज्यादा messages कर जाला है तो उसके लिए आप वीडियो के निचे कमेंट कर देना आप देखना चाहते हो कि नहीं PUBG कैसा चलता है तो PUBG बगरा में जैसे आप gaming mood को on कर दे तो इसके अंदर जाकर सेटिंग बगरा में तो आपके एनिमी किस direction से गोलिया चला रहा है पायर कर रहा है राइट से फ क्योंकि 90Hz के साथ आप गेम्स को खेल सकते हैं जैसे कि PUBG में नया Irangle 2.0 मैप आने वाला है जिसमें यह फोन 90Hz को सपोर्ट करेगा और गेम भी जिससे कि आपका गेम और बेदादा फ्लोलेसली एंड स्मूदली चलेगा एंड फोर्टनाइट जो गेम है वो PC एंड कॉंसल अभी के फोन मतलब पॉंसल को टकर दे रहा है गेमिंग मतलब मेरा दिमा कैसे थूं हो गया तो आपकर इसका फोर्टनाइट वाला गेमिंग देखना चाहते हैं वीडियो 90Hz वाला तो मैं वीडियो डाल दूंगा उसका डेडिकेट वीडियो आप वीडियो के नेचे कमेंट कर देना मैं मजाग नहीं कर रहा दोस्तों ये फोन फोर्टनाइट को 90 FPS में चलाता है मैंने यूज करके देखा है और अगर बात करें बैटरी लाइफ की तो ये फोन आपको कई से भी निराश नहीं करेगा बैटरी लाइफ में क्यूंकि जब भी मैं इस फोन को सुबा दज फूल चर्ज करके निकलता हूं तो पूरा दिन दो तिन गेम वगरा खेल के फूल मैस वगरा खेल के गाना वाना सुनके पूरी तरीके से यूज करके भी रात के आट बजे तक ये फोन 20% तक बैटरी लेट रह जाता है इस फोन में तो सोचके देख से तो कि आपको पूरा दिन का बैटरी बेकाप दे देगा अप जैसे भी इसको यूज करो और बीच में अगर आपका बैटरी ड्रेन हो भी जाता है तो इसका वर्ब चर्जर जो आता है वो उसको पूरा कर देता आप चार्ज में लगाओ, 10% आपका बैटरी आप मूँ धोके, हाथ धोके, हाथ मूँ धोके, सुबा उट का चायव अगर आप भी कियाओ, और आपका फोन 50% चार्ज हो जाएगा, क्योंकि ये फोन 20 मिनिट में 50% चार्ज कर देता है, 0 to 50, 20 मिनिट में कर देता है, मतलब इतन होगा, Snapdragon 865 आता है, 5G modem के साथ, तो ये फोन future proof है, तो feature में अगर इंडिया में हमारे यहाँ पर 5G आ जाता है, तो आप इस फोन को यूज कर सकते हो, और 5G होने के बज़ाद से, आप अगर 4G में भी अगर connectivity यूज करते हो, आपके फोन को नेट वगरा चलाते हो, बात करते call पे, तो आपको better experience देखने को मिलता है, ये मैं खुछ से नहीं बता रहा हूँ दोस्तो, ये लोगों के experience है, जिस जिस ने भी use किया, मैंने भी खुछ से use किया है, और बहुत सारे लोग भी ये fact है दोस्तो, कि आप अगर 5G phone को use करते हो, 4G data के साथ, 4G sim के साथ, तो आपको better experience देखने को मिलता है, better connectivity देखने को मिलता है, compared to 4G phone, and ये सब छोर के जो मैंको सबसे ज्यादा और आपको सबसे ज्यादा पसंद आयाएगा, जिसके लिए ये phone आप खरीदोगे, मैं भी खरीदा है, वो है इसका Oxygen OS, हाँ जी दोस्तो, मतलब मैं क्या ही बताओ दोस्तो, Snapdragon 8 65, 90 Hz का display, वो भी curve के साथ, बहुती awesome premium design, Android phone, वो भी Oxygen OS के साथ, मतलब ये phone को ना super premium बना देता है, day to day life में, day to day users पर, जब आप यूज करोगे ताब आपको बता चलेगा, Chinese app की तो दूर की बात है, या आपर आपको कोई भी bloater बगरा देखने को नहीं मिलता, आप lots of customization कर सकत हो, जबकि ये near to stock Android है, या पर आपको कोई भी extra चीज़े देखने को नहीं मिलता, बट इसमा बहुत सारे customization कर सकते हो, जैसे कि अभी मेरे phone को आप देख सकते हो, मैंने सारे चीज़ों को खुद की हिसाब से tweak किया है, यहाँ पर custom icon pack को डाला है, और उसे के साथ ही बहुत सार और जितने भी user experience है मैंने आपको बता दिया हूँ, मैंको तो यह phone use करके बहुत ही ज़्यादा मजा आया है, और आपको पता ही होगा कि OnePlus हमेशा latest update को पूश करता रहता है, इनके पुराने से पुराने devices पर भी, तो आप अगर इस phone को खरितते हो, तो 3-4 साल बात भी आपको नहीं लगेगा कि आप पुराने phone को use कर रहे हो, जैसा कि iPhone बगरा में होता है, तो उस बात के लिए आप बिलकुल भी टेंशन मत लेना, update आपको time to time मिलते आ जाएगा, so I hope कि आपको यह वाला video और यह phone काफी ज़्यादा पसंद आया होगा, अगर पसंद आ है तो definitely इस video के लाइक कर देना, वीडियो के नीचे कमेंट कर देना कि आप इसका जो gaming review बगरा देखना चाहते हो कि नहीं, उसके लिए definitely कमेंट कर देना, और उसी के साथ इस video को अभी तक अगर share नहीं किया है दोस्तों, तो क्या किया है दोस्तों, इस video को थोड़ा सा share करके, like करके, मेरा hack कर दीजे, और आप भी थोड़ा सा खुश रही है, और उसी के साथ ही आप अगर इस तरीके के quality वीडियो और देखना चाहते हो, तो क्या कर रहे है दोस्तों, definitely हमरे चैनल को subscribe कर देना, subscribe कर राइट साइट में आपको एक bell icon दिख रहा हो, उसको भी बजा देना, ताकि आप देख पाइस तरह के quality content सबसे पहले, सो वही मैं मिलूँगा आप सब लोगों से ऐसे ही और एक interesting सा वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, अपने आज पास सफाई बगर बनाए रखिए, sanitizer और मार्क्स बगर को ज़्यादा से ज़्यादा यूज करिए, और ज़र